ये रेसिपी सर्दियों की और पंजाब की खास मक्की के आटे की रेसिपी है एक बाउल में मक्की का आटा लेंगे मैंने दो कप लिया है आधा छोड़ा चम्मच नमक और बारी कटा हरा धनिया डालकर मिक्स करेंगे हरे धनिय से ये देखने में बहुत अच्छा लगेगा और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है आप इसे बिना हरे धनिय की भी बना सकते हैं अब इसमें थोड़ा थोड़ा गरम पानी डालेंगे और हातों से इस तरह से मिक्स करते हुए इसका आटा गूंद लेंगे पानी थोड़ा थोड़ा करके ही डालें ताकि आटा धीला ना हो आजकल लोग इसमें गेहु का आटा भी मिक्स कर देते हैं लेकिन ट्रेडिशनली इस रेसिपी में गेहु का आटा बिल्कुल भी मिक्स नहीं किया जाता है बिल्कुल traditional तरीके से इस recipe को बनाएंगे जैसे कि पंजाब में बनती है और जिन लोगों को ये बनाना बहुत मुश्किल लगता है या नहीं बना पाते हैं वो भी पहली बार में बिल्कुल perfect traditional taste के साथ इसे बना लेंगे चानल को subscribe सरूर करें साथ ही वीडियो को like और जादा से जादा share कीजेगा इस दो कप आटे को गुनने के लिए मुझे एक कप से थोड़ा जादा पानी लगा है आटा गुनने के बाद आप polythine लेंगे इस टाइप की ये कपडों की polythine है इसे दो हिस्सों में काट कर लिया है अब इसे चकले पर रखेंगे और इस पर थोड़ा सा ओयल या घी लगाएंगे ताकि मक्की का आटा चिपके नहीं हथेलियों को थोड़े से ओयल से ग्रीस करके मक्की के आटे का मिश्रन लेंगे और इसका गोल पेड़ा बनाएंगे तिक्की जैसा फिर ओयल लगी पन्नी पर रखकर दूसरी पन्नी पर भी ओयल लगाकर इस पेड़ी पर रखेंगे पन्नी के ओयल वाला साइट पेड़ी के उपर रखेंगे अब एक प्लेट को इस पर रखकर हाथों से इस तरह दबाते हुए इसकी रोटी बना लेंगे प्लेट हटाकर थोड़ा सा उंगलियों से सेट करेंगे अब उपर की पन्नी हटाकर मीडियम गरम तवे पर इस तरह से दूसरी पन्नी हटाकर इस रोटी को रखेंगे गैस का फ्लेम मीडियम डू हाई रखेंगे रोटी के चारो तरफ चम्मस से थोड़ा सा ओयल या घी डाल कर पकाएंगे फिर पल्टेंगे और दूसरे साइट से भी घी या ओयल डाल कर इसे पका लेंगे बिना गेहूं का आटा मिक्स की ये बहुती आसानी से पोफेक्ट असली ट्रेडिशनल टेस्ट के साथ हेल्दी मकी की रोटी तयार है एक बार इसे मेरे तरीके से जरूर बनाएं हर रोज बनाना चाहेंगे और कैरेंटी है कि पहली बार में ही बिलकुल पोफेक्ट बनेगी गर्मा गरम सरसों के साग हरे साग या चटपटी चटनी आचार के साथ इसे सर्फ करें